तो हाय फ्रेंड्स, नमस्कार है आप सभी का। आज हम लोग बात करने वाले हैं hindi major paper 5 semester 3 के लिए। तो आप किसी भी यूनिवर्सिटी से हो, अगर आप semester 3 hindi रखे हैं मेजर पेपर 5, ठीक है, मतलब ऑनर्स पेपर है आपका हिंदी, और अगर आपको पढ़ना है हिंदी साहित्य में क्या पढ़ना है तो हिंदी नाटक साहित्य एवं अन्य विद्याएं, तो आप किसी भी यूनिवर्सिटी से हो सभी के काम में देगा, ठीक है। क्या पढ़ना है? हिंदी नाटक साहित्य एवं अन्य विद्याएं। और स्पेशली बात करें तो RANCHI UNIVERCITY एनपीयू के लिए काम में देगा। बाकी जितना भी है Sant Xavier, Ranchi women's college, Marwari college हो गया, डीएसपीएमयू में भी काम देता है, ठीक है। पहले जानते हैं एग्जाम कितने मार्क्स का होगा, तो 75 मार्क्स का होगा। पास करने के लिए कितना लाना होगा? 30 नंबर लाना होगा। कितना घंटा का एग्जाम होगा? 3 घंटे का एग्जाम होगा, ठीक है। अब क्वेश्चन का सेट कैसा रहेगा, तो यहाँ पे आपके 1 मार्क्स वाले 5 क्वेश्चन आएंगे, हाँ जी, 5 मार्क्स वाले 2 क्वेश्चन आएंगे, ओके गुरु। ये हो जाएगा 15 मार्क्स का, ग्रुप ए इसको कहते हैं, ठीक है। और इसके बाद हो जाएगा ग्रुप बी। ग्रुप बी रहेगा आपका 15 मार्क्स वाले किन्हीं 4 प्रश्नों का आंसर करना होगा, ठीक है। तो आपका 60 मार्क्स, ग्रुप ए 15 और ग्रुप बी 60, कुल मिला के 75 मार्क्स। अब देख लेते हैं syllabus क्या क्या पढ़ना है। तो आपका syllabus का नाम है हिंदी नाट्य साहित्य एवं अन्य विद्याएं। इसमें आपको पढ़ना क्या है, तो पहला है आपका यूनिट 1 निर्धारित नाटक। इसमें स्कंदगुप्त जयशंकर प्रसाद जी द्वारा लिखित भारत दुर्दशा, ठीक है, भारतेंदु हरिश्चंद्र जो कि हिंदी का पितामह कहे जाते हैं उनके द्वारा लिखा गया है। तीसरा है, सॉरी, यूनिट 2 है आपका निर्धारित एकांकी। इसमें आपको स्ट्राइक के बारे में पढ़ना है जो कि भुवनेश्वर जी के द्वारा लिखा गया है। माँ के बारे में पढ़ना है, विष्णु प्रभाकर जी का लिखा हुआ है। दीपदान, ये आपको डॉक्टर राम कुमार वर्मा जी के द्वारा लिखा है, उसको पढ़ना है। और एक है आपका एक बेचैन आवाज़, उफ नाम रखा है रे बाबू, एक बेचैन आवाज़। मेरी मम्मी बोला जायो 10 मिनट, तो मेरी मम्मी बुला रही है, खाना खाई ले रही। चलिए, तो ये हमारा हो गया एक बेचैन आवाज़। और आपको मेजर पेपर 3 में पढ़ना क्या था, सॉरी 4 में, तीसरी कसम, एक नंबर एक नंबर कहानी है, ठीक है। निबंध में आपको पढ़ना है नाखून क्यों बढ़ते हैं, ठीक है, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे सच्ची वीरता, ये आपको सरदार पूर्ण सिंह जी का पढ़ना है। फिर आपको पढ़ना है गेहूं और गुलाब, राम वृक्ष बेनीपुरी जी का। Then आपको पढ़ना है संस्कृत और सौंदर्य, ये पढ़ना है आपका नामवर सिंह जी का, ठीक है। पहले देख लीजिए प्रोफेसर गेस पेपर आपका, जो लोग नहीं खरीदें खरीद लीजिएगा, ठीक है। मेजर पेपर 5 और बाकी तो मैं दे ही दूंगा आपको PDF के फॉर्म में, ठीक है। लेकिन PDF का आप लोग तब उपयोग कीजिएगा जब आपके पास गेस्ट पेपर नहीं हो, मतलब आप कहीं पे बाहर गए हो, ठीक है, और आपके पास गेस्ट पेपर नहीं है, तब आप PDF से पढ़िए। और बाकी टाइम आप गेस्ट पेपर खरीद के ऑफलाइन पढ़िए, ठीक है, क्योंकि ऑफलाइन ज़्यादा बेटर होता है ऑनलाइन के थ्रू। अगर सब कुछ ऑनलाइन ही होता है तो फिर ऑनलाइन शादी उदी होता है, <laughs> कितना मज़ा आता है, मज़ा आता है, कुछ मज़ा नहीं आता, ठीक है, दिमाग ख़राब होता, आँख ख़राब होता। चलिए ऑनलाइन कम से कम रहिए, जितना भी हो मिनिमम ऑनलाइन, ठीक है, मैक्सिमम ऑफलाइन से ही काम चलाइए। तो पहले आपका वन मार्क्स वाले हैं ये, ठीक है, ये आपके पाँच आएंगे एग्जाम में। इसका आंसर आपको एक शब्द या एक सेंटेंस में करना होगा। फिर आपको फाइव मार्क्स वाले आएंगे, इसका आंसर आपको पाँच मार्क्स वाले का एक खड़ा पन्ना का दोनों साइड, ठीक है, both page of one side इसका आंसर करना है आपको, और लगभग 150 शब्दों में इसका आंसर करना है, ठीक है। दो क्वेश्चन आएंगे पाँच मार्क्स वाले। उसके बाद है आपका लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन, ठीक है, लॉन्ग आंसर टाइप, और ये आपके एग्जाम में छः गो आएगा, पंद्रह मार्क्स वाले टोटल छः गो आएगा, जिसमें से किसी चार को बनाना होगा, तो पंद्रह चौका साठ आपका हो जाएगा। छः गो आएगा, चार को बनाइएगा चुन चुन के, उसकी को बनाइएगा जिसको सकिएगा। यहाँ पे देखिए हमारा पहला क्वेश्चन है, जयशंकर प्रसाद के नाट्य संबंधी विचारों का उल्लेख कीजिए, ठीक है। जयशंकर प्रसाद जी के नाट्य संबंधी जितने भी विचार हैं उनको बताना है, ठीक है। उसके बाद देख लेते हैं तो हमारा अगला क्वेश्चन यहाँ पे आता है, क्या आता है क्वेश्चन है, जयशंकर प्रसाद के नाटकों की मौलिक विशेषता क्या है ये बताइए, ठीक है। तो कभी-कभी दोनों क्वेश्चन एक साथ मिला के दे देगा, ठीक है, कभी अलग-अलग देगा, और मिला के देगा तो पंद्रह मार्क्स का, अलग-अलग देगा तो फाइव मार्क्स का, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं तो अगला, अरे बाप रे इतना लंबा, स्कंदगुप्त नाट्य जो नाटक है आपका के संदर्भ में स्कंदगुप्त का चरित्र चित्रण प्रस्तुत कीजिए, ठीक है। तो देखिए जितना भी है मैं सब आपको दे दे रहा हूँ, आप लोग यहाँ से पढ़ लीजिएगा। बाकी हिस्ट्री का भी आपका, हिस्ट्री तो आप लोग नहीं रखे होंगे, ठीक है। सेक पेपर पे ज़्यादा फोकस कीजिएगा, जो आपका एलिमेंट्री कंप्यूटर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है वो आपका ऑब्जेक्टिव आएगा, उस पर ज़्यादा फोकस कीजिएगा, क्योंकि वो एग्जाम में आपको फेल करवा सकता है, क्योंकि वो पेपर आपका पचहत्तर मार्क्स का आएगा और सभी ऑब्जेक्टिव आएगा, ठीक है। तो ज़्यादा टारगेट रखिएगा उसी को ध्यान में, डेली पढ़िए उसको, ठीक है। डेली मैंने आपको लगभग दस से बारह वीडियो उस पर अपलोड कर चुका हूँ, मतलब दस बारह नहीं होगा तो आठ को तो होगा ही, ठीक है। उसको देखिए, डेफिनेटली आपको उसी पेपर में डरने की ज़रूरत है, क्योंकि वो पेपर आपको फेल करवा सकता है। बाकी ये सब तो आपको कभी फेल नहीं होंगे इसमें, लिखने वाला है ना, लिख के पार लग ही जाइएगा। ओके बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आप लोग पढ़ लीजिएगा। एग्जाम से पहले मैं आपको सभी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवा दूंगा, ठीक है। चलिए बाय।